जैसा तुम सीधा नमः दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Satya Sidh Nuskhe में। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा अपनी इस YouTube video में कि आप किस प्रकार से अपने घर पर ही बिना किसी साइड इफेक्ट के, बिना पैसा खर्च किए और बिल्कुल सेफ तरीके से jaundice यानी पीलिया को किस प्रकार से खत्म कर सकते हो। दोस्तों, piliya rog जो है वो हमारी लीवर की खराबी और लीवर में गर्मी बढ़ने के कारण होता है और पानी की मात्रा कम होने से भी ये रोग हो सकता है। दोस्तों, ये रोग ज्यादा तला भुना खाने से, दूषित भोजन करने से और दूषित पानी पीने से भी ये रोग हो सकता है। दोस्तों, इस रोग की हम पहचान किस प्रकार से करें? दोस्तों, जिसको ये रोग होता है, piliya rog होता है, उसकी आंखें जो है पीले रंग की हो जाती हैं। यूरिन करता है वो यूरिन पास करता है तो वो पीले रंग का होता है। और जब रोग ज्यादा बढ़ जाए तो जो है उस रोगी की स्किन भी जो है, स्किन जो है यानी कि चमड़ी जो है वो भी पीले रंग की हो जाती है। दोस्तों, ये रोग ज्यादा शराब पीने से भी हो जाता है। इसकी जांच जो है हम अच्छे प्रकार से किस प्रकार से करें, किसी भी लेबोरेटरी में आप जाकर के अपना ब्लड सैंपल से सीरम बिलिरुबिन का टेस्ट करवा लेना चाहिए, उसमें आपको जो है कंफर्म पता लग जाएगा। दोस्तों, अब हम चलते हैं बिना टाइम वेस्ट किए अपने नुस्खे की तरफ। मैं आपको दो नुस्खे बताऊंगा और दोनों ही बड़े आसान हैं और इसमें कोई पैसा भी खर्च नहीं होगा। दोस्तों, आप जो है 50 ग्राम मूली के पत्ते ले लेना और उन मूली के पत्तों को जो है रस निकाल देना, निचोड़ करके लुगदी सी बना के उस रस में जो है आपको 10 ग्राम की मात्रा में धागे वाली मिश्री मिक्स कर देनी है, मिला देनी है। अब ये आपकी जो है एक बार की डोज हो गई और आपको सेवन दिन तक, 7 दिन तक इसी प्रकार जो है इस नुस्खे का सेवन करना है। सेवन डेज में ही जो है आपका पीलिया खत्म हो जाएगा। लेकिन ये नुस्खा आपको जो है खाली पेट, बिल्कुल खाली पेट इसका इस्तेमाल करना है, पीना है। जब आपका पीलिया खत्म हो जाए, 2 महीने तक आपको जो है दूध और हल्दी का सेवन बिल्कुल नहीं करना है, खट्टी चीजों का सेवन नहीं करना है और तली भुनी चीजें, चीजें मसालेदार चीजें भी नहीं खानी है। अब दोस्तों हम चलते हैं अपने दूसरे नुस्खे की तरफ। दोस्तों, आपको किसी भी मेडिकल शॉप से, फार्मेसी शॉप से या फिर पंसारी की दुकान से आपको जो है कलौंजी का ऑयल, तेल ले लेना है। इसकी फोटो है जो आपको स्क्रीन में दिख जाएगी। दोस्तों, इस तेल को जो है आप आधा चम्मच की मात्रा में एक कप दूध में मिक्स करके सुबह खाली पेट, बिल्कुल खाली पेट 2 बार जो है इसका सेवन करें। और रात के समय में भी जो है इसको 1 कप दूध में आधा चम्मच डाल करके इसका सेवन करें। सात से लेके दस दिन के अंदर ही आपका piliya rog जड़ से खत्म हो जाएगा। और इसमें परहेज दोस्तों दो महीने तक आपको तली भुनी चीजें, हल्दी और मसालेदार चीजों का जो परहेज मैं आपको बता चुका हूं वो आपको इस्तेमाल नहीं करनी है, हल्का खाना खाना है। ये जानकारी आपको कैसे लगी? अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो इस वीडियो को शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ में घंटी का बटन दबा लेना ताकि आप तक आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन जो है सबसे पहले पहुंच जाए। मैं आपसे मुलाकात करूंगा अपनी नेक्स्ट वीडियो में एक ऐसा ही नुस्खा लेकर के। तब तक के लिए जय हिंद। Thanks for watching this video.